हेलो, नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम आकाश चौधरी है। मैं S S C C G L की तैयारी कर रहा हूँ 2017 से और मैंने S S C C G L 2019 का फॉर्म भरा था और उसका एग्ज़ाम दिया था, जिसमें मेरे प्रीलिम्स में मार्क्स आए। आउट ऑफ़ 200 में से मेरे मार्क्स हैं 180 प्रीलिम्स एग्ज़ाम में, ठीक है। उसके बाद में मेंस एग्ज़ाम होता है। मेंस में मैथ्स और इंग्लिश का एक जो एग्ज़ाम होता है, मेरे इंग्लिश में 175 मार्क्स हैं 200 में से और मैथ्स में 190.5 मार्क्स है मेरे। अब तक का जो अप्रोक्स परसेंटेज बैठ रहा है मेरा 91 परसेंट बैठ रहा है मेरा। बट मेरा सिलेक्शन नहीं होता है, हो रहा है किस वजह से? क्योंकि रिक्रूटिंग एजेंसी ने जो 18 नवंबर को एग्ज़ाम था एसएससी सीजीएल 2019 का, वो इतना ईजी रख दिया बाकी एग्ज़ामों के कंपैरेटिवली कि हमारे नंबर काट दिए गए। इन 190.5 मार्क्स की 200 मार्क्स में से कोई वैल्यू नहीं रही। क्या सर मैंने प्रीलिम्स में तैयारी नहीं की थी? क्या मेरे 180 90 परसेंट मार्क्स वहाँ पे नहीं आए थे? 40 लगभग थर्टी एट मार्क्स मेरे प्रीलिम्स में थर्टी टू मार्क्स मेरे ज़्यादा हैं कट ऑफ़ से। इंग्लिश में मेरे लगभग नाइन्टी परसेंट मार्क्स हैं। मैथ्स में मेरे ninety five point two five percent marks हैं। क्या मेरी गलती है सर इसमें कि आपने पेपर इजी दे दिया? मैं तीन रात से सो नहीं पाया हूँ सर, जिस दिन से मेरा रिज़ल्ट आया है। मैं कैसे बोल दूँ अपने पिता से, अपनी माँ से कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा सर? कैसे बोल दूँ मैं इस चीज़ को? मेरा रोल नंबर बाईस ज़ीरो बारह ट्रिपल एट नाइन फाइव है। मैं कैसे कह दूँ इस चीज़ को? मैं अपने पिताजी की नौकरी छुड़वाना चाहता था। मेरे पिताजी सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करते हैं। रोज आठ किलोमीटर साइकिल चलाते हैं। आठ किलोमीटर साइकिल चला के वापस आते हैं। मैं बारह घंटे लाइब्रेरी में पढ़ता हूँ। मैं फुटेज दिखा सकता हूँ। मैं बारह घंटे लाइब्रेरी में पढ़ा हूँ सर, रोज। रोज पढ़ा हूँ सर, रोज। चौदह चौदह घंटे रहा हूँ सर मैं लाइब्रेरी में। चौदह घंटे, सोलह घंटे रहा हूँ मैं लाइब्रेरी में। क्या करें सर इस चीज को लेके? क्या सॉल्यूशन है सर? क्या रिक्रूटिंग एजेंसी को इतना सेंस नहीं है? ए बी सी के बाद तुम पूछोगे तो हम डी लिख के आएँगे। इतना सेंस होना चाहिए ना सर, इतना सेंस है रिक्रूटिंग एजेंसी के पास तो सर वो कैसे कर सकते हैं सर ये हमारे साथ मजाक? हमने तो मेहनत करी थी सर, हमने कुछ नहीं बोला सर किसी को, हम तो पढ़ रहे थे सिर्फ।